या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेड संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्र के नौवे और आखरी दिन माता सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है मा दुर्गा की नौवी शक्ति देवी सिद्धिदात्री की पूजा करने से भक्तों को सारी सिद्धियां प्रात होती हैं देवी सिद्धिदात्री को मा सरस्वती का भी एक रूप माना जाता है क्योंकि माता अपने शोयत वस्त्र और अलंकार से सुसर्जित अपने भक्तों को महाग्यान और मधुर स्वर से मंत्र मुग्द करती हैं। सिद्धिदात्री मा की पूजा के बाद ही अगले दिन विजयादश्मी अर्थात तशेहरा का पर्व मनाय जाता है। देवी सिद्धिदात्री का रूप अत्यंत सो में है। देवी की चार भुजाई हैं। दाई भुजा में माता ने चक्र और गदाधारन किया है। और बाई भुजा में शंक और कमल का पुश्प है मा सिधिधात्री कमल आसन पर विराजवान रहती है मा की सवारी सिंग है मा की आराधना करने वाले इस दिन को चैत्र नौरात्र में राम नौमी कहा जाता है और शार्दिय नौरात्र के अगले दिन अर्थात दस्वे दिन को रावण पर राम की विजय के रूप में मनाय जाता है विजय दश्मी का पर्व इस दिन माता सिधिदात्री को नवान प्रसाद नवरस युक्त भोजन नोप्रकार के पुष्प और नोप्रकार के ही फल अर्पित करने चाहिए सरव पर्थम कलश की पूजा और उसमें इस्थापित सभी देवी देवताओं का ध्यान करते हैं इसके पर शाद माता के मंत्रों का जाप कर उनकी पूजा किराती है इस दिन कम से कम नोकर्ण्याओं को घर में भोग लगाते हैं नोदुरगाओं में सिद्ध दातरी, नवम और अंतिम सरूप हैं और इनकी पूजा से भक्तों की सभी मनोकामनाय पूण होती हैं इस तरह से की गई पूजा से माता अपने भक्तों पर तुरंत प्रसंद होती हैं भक्तों को संसार में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्रा प्राप्तों को माता सिध्धिदात्री की कृपा से उनके निर्वान चक्र में उपस्थित शक्ती सुता ही प्राप्त हो जाती है। प्राप्तों के नाम से प्रसिद्ध हुए। प्राप्तों की आराधना करने को कहा। इसके बाद ब्रुम्हाजी ने शक्ती के साथ शिव को संतुष्ट करने के लिए तपस्या की। ब्रुम्हाजी की तपस्या से परमात्मा शिव संतुष्ट हो अर्धनारीश्ष्वर का रूप धारण कर उनके समीब कहे और अपने शरीर में इस्थित देवी शक्ती के अंश को प्रथक कर दिया। तब ब्रुम्हाजी ने उस परम शक्त के स्तोते की। ब्रुम्हाजी के स्तोती से प्रिसंद होकर शक्ती ने अपनी भ्रकुटी के मध्ध से अपने ही समान कांति वाली एक अन्य शक्ती की स्रश्टी की जिसने हिमाले की पुत्री पारवती रूप में जन्म लेकर महादेव से मिलन किया मा सिधिधात्री को विद्या की देवी मा सरवस्वती का भी स्वरूप माना जाता है नौरात्र में जिन देवियों के अलग-अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है उनमें मा सिधिधात्री को सबसे अधिक महात्वपूर्ण माना गया है इन्हें संपूर्णता की देवी भी कहा गया है वैसे तो मा सिद्धिदात्री की पूजा कभी भी किरा चकती है लेकिन नौरात्र के नवे दिन को स्रेश्ठ माना गया है इस दिन विदिविधान और पूरी निश्ठा से मा सिद्धिदात्री की पूजा करने वाले भक्तों को सभी सिद्धियां प्रा जाती है कहा जाता है कि साधारन मनुष्यों के अलावा रिश्यमोनी और देवता भी हर काम में सफलता पाने के लिए मा सिद्धिदात्री की पूजा साधना करते हैं मासिधिदात्री की साधना से लोगों की सभी भौतिक और आध्यात्मिक मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं इनके कृपा से कठिन से कठिन कारे भी चुटकी में संभव हो जाते हैं हिमाचल के नंदा परवत पर इनका प्रसिध तीर्थ है अरिमा, महिमा, गरिमा, लगिमा, प्राप्ति, प्राकाम में इशुत्व और वशित्व ये आठ सिध्धियां होती हैं सच्चे मन से विदिविधान से उपासना आराधना करने से ये सभी सिध्धियां प्राप्त की जा सकती हैं इन सिध्यों के बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। देवी मा के दाहिने तरफ नीचे वाले हाथ में चक्र, उपर वाले हाथ में गदा और बाई तरफ के नीचे वाले हाथ में शंक और उपर वाले हाथ में कमल का पुष्प है। सिद्धिदात्री मा का वाहन सिंग है और ये कमल पुष्पपर भी आसीन होती हैं। विदी विधान से नवे दिन देवी सिद्धिदात्री की उपासना करने से सिद्धियां तो प्राप्त होती ही हैं। साथी साथ लोकिक और पारलोकिक सभी प्रकार की कामनाएं भी पोण होत भगवती सिद्धात्री का ध्यान करने से निर्वान चक्र जागृत होता है जिससे सिद्ध रिद्ध की प्राप्ति होती है नौरात्र के नवे दिन सिद्धात्री की पूझा पाठ करने से अपने कार्यों में आ रहे सारे व्योधान समाप्त हो जाते हैं और सभी मनों कामनाए स्वतापूर्ण हो जाती है नौरात्र में नौ दिन माता दुरुगा के नौ रूपों की पूचा की जाती है मा की महमा को कौन नहीं जानता इनसे जुड़ी हुई कई कथाएं हैं आए जानते हैं मा दुरुगा से जुड़ी हुई कुछ प्रमुक कथाओं के बारे में पहली कथा के अनुसार लंका युद्ध में रुम्हा जी ने शीराम से रावण बद के लिए चंडी देवी का पूजन कर देवी को प्रसन करने को कहा और बताये गए अनुसार चंडी पूजन और हवन हेदू दुरलब 108 नील कमल की विवस्था की गई वहीं पर दूसरी ओर रावण ने भी अमर्ता के लोग में विजय कावना से चंडी पाठ प्रारम किया ये बात इंद्र देव ने पवन देव के माध्यम से शीराम के पास पहुँचाई परामर्ष दिया कि चंडी पाठ यथा संभोपूर्ण होने दिया जाए इधर हवन पूजा स्थल से एक नील कमल रावण की मायावी शक्ति से गायब हो गया और राम का संकल्प तूटता सा नजर आने लगा भैस बात का था कि देवी मा रुष्ट न हो जाए दुरलव नील कमल की व्यवस्था ततकाल असंभो थी तब भगवान राम को सहज ही स्परण हुआ कि मुझे लोग कमल नैन यानि नवकंच लोचन कहते हैं तो क्यों न संकल्प पूर्ति हे तो एक नेत्र अरपित कर दिया जाए और प्रभूशी राम जैसे ही तूडीर से एक बांट निकाल कर अपना नेत्र निकालने के लिए तयार हुए वैसे ही देवी ने उनका हाथ पक कर रहे थे और उस पाठ में यग्य कर रहे ब्रामभणों की सेवा में ब्रामभण बालक का रूप धरकर हनुमान जी भी आ गए निस्वार्थ सेवा देकर ब्रामभणों ने हनुमान जी से पर मागने को कहा इस पर हनुमान जी ने विनमरता पूर्वक कहा कि प्रभू आप तो जिस मंत्र से यग्य कर रही हैं उसका एक अक्षर मेरे कहने से बदल दीजे ब्रामण इस रहसी को समझ नहीं सके तथास तो कह दिया और इस तरह मंत्र में जया देवी भूर्त हरनी यानि की प्राणियों की पीला हरने वाली और वहां पर का बदलने से भूर्त करनी का अर् रुनाश करवा दिया हन्वान जी ने स्लोक में हा की जगे का करवा कर राउड के यग्य की दिशा ही बदल दी नौरात्र परव से जुड़ी एक अन्य कथा के अनुसार देवी दुर्गा ने महिशासुर का वद किया था पौराडी कथाओं के अनुसार महिशासुर के प्रियोग करेगा और प्रत्याशित प्रतिफल स्वरूप महिशासुर ने नरक का विस्धार स्वर्ग के द्वार तक कर दिया और उसके इस कृत्र को देखकर देवता विश्मे के स्वदी में आ गए महिशासुर ने सूर्य इंडर अगनी वायू चंद्रमा यम बरुन और अन्य देवताओं के सभी अधिकार छीन लिए और स्वयम स्वर्ग लोग का मालिक बन वैठा देवताओं को महिशासुर के प्रकूप से प्रतिवी पर विजरान करना पड़ ला था तब सभी देवताओं ने मिलकर त्रिमूर्ति से विंति की ब्रंभा वेश्नु और शिव अपने शरीर की उर्जा से एक आकरती बनाई और सभी देवताओं ने अपने शक्तियां उस आकरती में डाली और इस प्रकार दुर्गा को शक्ति के रूप में प्रकट किया दुर्गा की छवी बेहद सौमे और आकर शक्ति उनके कई हां थे क्योंकि सभी देवताओं ने मि उन्हें शक्ति दी थी इसलिए वो सबसे अधिक शक्तिशाली माने गई मा दुर्गा को शिव का तरशूल मिला विश्नु का चक्र प्रम्भा का कमल वायुदेव से उन्हें नासिका मिले हिमावंत यानि परवतों के राजा हिमाले से कपड़े धनुष और शेर मिला और ऐसे ही एक एक कर शक्तियों से वो दुर्गा बनी और युद्ध के लिए तयार हुई नौ दिन देवी महिशासुर संग्राम हुआ जब दुर्गा यानि देवी ने महिशासुर पर हमला किया और एक एक कर दैतियों को मारना शुरू किया तब महिशासुर को मारने के लिए उन्हें नौ दिन लगे इसलिए नौरात्र को नौ दिन मनाया जाता है कहते हैं कि हर दिन युद्ध में देवी ने अलग अलग रूप लिया था इसलिए नौ दिन नौ अलग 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 देवियों की पूजा की जाती है हर दिन को अलग रंग से जोड़ तर भी देखा जाता है इससे जूरी अनिक अधायें भी हैं देवी दुरगा को अश्च भुजाओं वाली कहा जाता है कुछ शास्त्रों में दस भुजाओं वाला भी कहा गया है वास्त शास्त्र में आठ एहम दिशाएं होती है लेकिन कई जगों पर दस कोण या दिशाओं की बात की जाती है। कई जगे आठ दिशाएं ही मानी जाती हैं क्योंकि आकाश और पातायल की ओर को दिशा का दर्जा नहीं दिया जाता। हिंदू शास्तों के अनुसार ऐसा माना गया है कि देवी दुर्गा हर दिशा से अपने भक्तों की रक्षा करती हैं और यही कारण है कि उनकी आठ बुजाएं हैं जो आठों दिशाओं में काम करती हैं। देवी को शेर पर सवार बताया गया है। दुर्गा का वाहन शेर है जो इसे अतुल्य शक्ति से जोड़ कर दिखा जाता है। और चंद्र का प्रतीक मान जाती हैं। नौरात्र को दुर्गा पूजा के नाम से भी जाना जाता है। पित्र पक्ष में पित्रों की पूजा के बाद ऐसा माना जाता है कि घर के शुद्धी होती है। और उसके बाद आता है देवी पक्ष यानी नौरात्र और इसके बाद से हर तरह के त्योभारों की शुरूबात होती है। कि देवी पक्ष के पहले दिन मा दुर्गा अपने बच्चों के साथ प्रतिवी की ओर यात्रा करना शुरू करती है। नौरात्र के नौ दिनों में देवी मा के पिभिन सरूपों के बारे में हमने बात की। इसके अलावा मा के आउशदिय महत्व और नौरात्र और नौ दुर्गा से जुड़ी कुछ अन्य बातों की चर्चा भी की। अगली कड़ी में हम बात करेंगे दशेहरा अर्थात विजय दश्मी परव के बारे में इसके अलावा कुछ और बातों की भी चर्चा होगी देखते रहिए हमारा यूटूब चैनल यह दिया आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप से अनुरूद है कि सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद देवी मा की किरपा आप पर सदयव भनी रहे जै मादूर्गे